आपका पहला सवाल है, घर के मंदिर में किस चीज को रखने से गरीबी आती है? आपके ऑप्शंस हैं ए घी, बी शहद, सी अगरबत्ती, डी खंडित मूर्तियां। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी खंडित मूर्तियां। आपका दूसरा सवाल है, माता सीता जी के पिता का क्या नाम था? आपके ऑप्शंस हैं ए राजा दशरथ, बी भगवान शिव, सी राजा हरिश्चंद्र, डी राजा जनक। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी राजा जनक। आपका तीसरा सवाल है, नोबेल पुरस्कार कौन सा देश प्रदान करता है? आपके ऑप्शंस हैं ए यूएसए, बी रूस, सी चीन, डी भारत। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए यूएसए। आपका चौथा सवाल है, ऐसा कौन सा पक्षी है जो साल में एक ही बार पानी पीता है? आपके ऑप्शंस हैं ए तोता, बी कोयल, सी पपीहा, डी कबूतर। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी पपीहा। आपका पांचवा सवाल है, रावण का असली नाम क्या है? आपके ऑप्शंस हैं ए दशभुज, बी दशग्रीव, सी दशनूर, डी दशुर। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी दशग्रीव। दोस्तों, ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कर दें। आपका छठा सवाल है, कौन सा जीव अपने जीभ से सांस लेते हैं? आपके ऑप्शंस हैं ए सांप, बी मेंढक, सी छिपकली, डी कुत्ता। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए सांप। आपका सातवां सवाल है, भारत का राष्ट्रीय भोजन क्या है? आपके ऑप्शंस हैं ए रोटी, बी चावल, सी खिचड़ी, डी दाल रोटी।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी खिचड़ी। आपका आठवां सवाल है, सांप के ऊपर क्या डालने से तुरंत भाग जाता है? आपके ऑप्शंस हैं ए नमक, बी फिनाइल, सी पानी, डी कोल्ड ड्रिंक। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी फिनाइल। आपका नौवां सवाल है, किस देश में खट्टा शहद मिलता है? आपके ऑप्शंस हैं ए चीन देश में, बी ब्राजील देश में, सी भूटान देश में, डी पाकिस्तान देश में। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी ब्राजील देश में। दोस्तों, ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कर दें। आपका दसवां सवाल है, भारत के किस राज्य में नशा करना जुर्म माना जाता है? आपके ऑप्शंस हैं ए उत्तराखंड में, बी झारखंड में, सी पंजाब में, डी केरला में। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी केरला में। आपका ग्यारहवां सवाल है, ढाई दिन का झोपड़ा कहाँ स्थित है? आपके ऑप्शंस हैं A Kanpur, B Ajmer, C Delhi, D Agra. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी अजमेर। आपका बारहवां सवाल है, सूर्य के नाम से कौन सा देश प्रसिद्ध है? आपके ऑप्शंस हैं A Japan, B Bharat, C चीन, डी पाकिस्तान। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए जापान। आपका तेरहवां सवाल है, हवा में किस गैस की मात्रा सबसे ज्यादा होती है? आपके ऑप्शंस हैं A nitrogen, B oxygen, C chlorine, D carbon dioxide.
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए नाइट्रोजन। आपका चौदहवां सवाल है, मनुष्य कितनी दूरी तक देख सकता है? आपके ऑप्शंस हैं ए 20 किलोमीटर, बी 25 किलोमीटर, सी 30 किलोमीटर, डी 35 किलोमीटर। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए 20 किलोमीटर। दोस्तों, ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कर दें। आपका पंद्रहवा सवाल है, भारत के किस प्रधानमंत्री ने तीन बार शादी की थी? आपके ऑप्शंस हैं ए नरेंद्र मोदी, बी मनमोहन सिंह में, सी मोरारजी देसाई, डी राजीव गांधी। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी मोरारजी देसाई। आपका सोलहवां सवाल है, मनुष्य के शरीर में कितना खून होना जरूरी है? आपके ऑप्शंस हैं ए दो लीटर, बी चार लीटर, सी पाँच लीटर, डी सात लीटर। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी पाँच लीटर। आपका सत्रहवां सवाल है, सुअर किस देश का राष्ट्रीय पशु है? आपके ऑप्शंस हैं A Nepal, B Sri Lanka, C Great Britain, D Pakistan. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी ग्रेट ब्रिटेन। आपका अठारहवां सवाल है, ऐसा कौन सा पौधा है जो सांप के जहर को खत्म करता है? आपके ऑप्शंस हैं ए तुलसी, बी कंटोला, सी बरगद, डी सर्पगंधा। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी कंटोला। आपका उन्नीसवां सवाल है, नींबू के साथ क्या खाने से इंसान मर सकता है? आपके ऑप्शंस हैं ए केला, बी पपीता, सी अंडा, डी मछली।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी पपीता। आपका बीसवां सवाल है, उलटफेर होना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? आपके ऑप्शंस हैं ए करवट लेना, बी हिंसा होना, सी परिवर्तन होना, डी पतंग उड़ाना। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी परिवर्तन होना। आपके लिए सवाल है, ई रिक्शा में कितने टायर लगे होते हैं? आपके ऑप्शंस हैं ए दो टायर, बी तीन टायर, सी चार टायर, डी पांच टायर। दोस्तों, इस सवाल का सही जवाब क्या होगा आप लोग कमेंट करिए और वीडियो के अंत में अपना टोटल स्कोर जरूर शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में नए सवालों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।